तो हेलो फ्रेंट दिसी सूरज और आज की वीडियो में लोग बात करने वाले हैं कि कुछ बच्चे HTML जो है कि मुबाइल में सीखना जाते हैं तो उनके लिए क्या कोई एप आता है या नहीं ठीक है तो बिल्कुल दोस्त जो बच्चे मुबाइल में HTML सीखना चाते हैं उनके के लिए भी एप बनाया गया है तो चलिए हम प्ले स्टोर पे चलते हैं और देखते हैं कि क्या एप है जिससे कि आप HTML अपने मुबाइल में कोड कर सकते हैं तो पहले हम बता दें कि कोड करने के लिए आपके पास दो चीजे होनी चाहिए एक एडिटर और दूसरा ब्राउ ठीक है यहां अगर हम टाइप करेंगे तो यहां जो पहला हम रहा है एंडाइटर फ्री हट्वल एडिटर इस पर हम क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बात से यह जो हमारा फाइल है देखिए 1.5 नवी का फाइल है और 7000 रिव्यूज यानि कि 7000 लोगों नहीं 4.4 रेटि हैं और यहां पर rating के अगर हम बात करें तो यहां पर देखिए 7868 लोगों तक कर दीया है और 5 rating इन्होंने बहुत सारे लोग five rating किया है ivr rating कि 4.4 रेने कि iuska overall rating इसको डाउनओ करने के लिए हमें in stop क्लिक करना होगा यह हमारा dmb का फाइल इंस्टॉल हो जाएगा तो चलिए इस्टार्ट यह इंस्टॉल होता है तब तक अगर आपने हमारे चाहां को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिए क्योंकि हम इस तरीकी का इंफर्मेटी वीडियो लाएं तो आप तक सबसे पहले पहुंच सेके हैं तो तब तक यह डाउनलोड होता है तो तक हम वेट करते हैं दोस्त यह डाउनलोड हो चुका है और देखें यहां पर इंस्टॉल हो रहा है इंस्टॉलिंग लिखा हुगा है इंस्टॉल हो रहा है इंस्टॉल हो जाने के बाद यहां पर ओपन पर क्लिक करेंगे और यह हमारा फाइल डिरेक्ट ओपन हो जाएगा ठीक है ओपन होने के बाद से दोस्त यह कुछ परमिसन हो अगरे मांगता है कि आपके फाइल को एक्सेस करने के लिए हम यह आप यह उपन पर क्लिक करेंगे यह आप देखिए अलाव करने को कह रहा है अलाव कर देंगे तो एक दोस्त हम बता दें कि इसमें पैड वर्जन आपको आता है जिसमें कि आप बहुत सारे अच्छे से फीचर ले पाएंगे कोड़ करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए आना पड़ेगा और यहाँ यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं HTML ठीक है HTML में आप तो जानते हैं कोड करने के लिए आपको पहला लाइन लिखना होता है html html हमने दिया और उसके बाद से यहाँ पे close close tag बोलते हैं दोस्त अगर आप html सीखना चाहते हैं न हमसे तो आप हमें comment करके बता दिजिएगा हम आपको html का पूरा कॉर्स आपको यहाँ पे ला देंगे ठीक हम यहाँ पे इंटर करेंगे नीचे आएगा यह just wait थोड़ा slow काम कर रहा है फिर यहाँ पे हम लेते हैं body tag ठीक है तो हम body tag एक लिए लेंगे बस हम जेश्ट आप दिखाना चाहरे हैं दोस्त कि यह काम करता है कि नहीं हमने यहाँ पे body tag ले लिया इसको हमने close tag कर रहा है close tag करने के बाद से body tag में हम चलिए लिख लेते हैं skyline by सूरज यादो अपने चैनल का नाम भी है ठीक है तो हमने इसको कर लिया s k y l i n e skyline by सूरज यादो ठीक है और यह देखे हमारा यह code लिग गया ना राइट हो गया और इतना भी run हो जाता है आप लोग जानते ही होगे अगर code करना जाते हैं तो यहाँ पर play का जो यह button दिख रहा है यह पर play का इस पर हम click करेंगे इस पर click करेंगे तो यह हमारा live preview दिखा रहा है देखिए यह लाइप preview दिखा रहा है सुरज यह दो अब देखिए दोस्त इसको क्या है कि आपको आपको सेव करना होता है सेव करने के लिए अंको यहाँ पर three dot पर click करना होँगा three dot पर click करने के दादफे यहाँ पर save edge पर आएंगे save edge पर save edge आने बात से यहाँ पर देखिए no name dot html के नाम से यह file हमारा save हो जाएगा three dot पर click करने के बात से यहाँ पर बहुत सारी चीज़े आती है, सर्च आता है, copy, paste, save as, tool और इस तरीके का सारी चीज़े यहां पर दिखी जाता है, ठीक है, चलिए एक हम normal सा फिर से code करते हैं, और आपको दिखाने की कोशिस करते हैं, अगर आप code पढ़ रहा होंगे, तो उसमें एक h1 आता है, heading के लिए, ठीक है न, h1 हमने clear tag, और इसको हमने दे दिया close tag, close tag के बाद यहां पर हमने लिएक आया, कि subscribe, subscribe हमने लिखना है, तो subscribe, s-c-r-i-b-e, ठीक है, subscribe हमने लिख दिया, subscribe को तो यहां पर play पर हम क्लिक करेंगे, और अपना review हम देख सकते हैं, तो देखें, यहां पर लिख दिया skyline, भाई सूरज आदो, और यहां पर लिख दिया, subscribe, चलिए एक हम और श्रा, और इसमें दोस्त देखें, यह add आता रहता है, तो इस add को हम cancel है, यहां से कर लेंगे, ठीक है, आई हम नीचे चलते हैं, एक और हम tag करते हैं, तो आप code कर रहे होंगे, तो इसमें एक font भी आता है, लिखते हैं, तो हम चलिए, font tag का भी यूज करते है, font tag हम लेंगे, close tag लगाएंगे, और यहां पर font tag में, माल लिजे कि हमने लिया, कि press the bell icon, ठीक है, तो आई हम लिखते देखते हैं, तो पी-ार-EWS, press the bell icon, ठीक है, हमने प्रेश दो bell icon लिखा, इसको हम लाइप पर भी देखते हैं, प्ले पे क्लिक करेंगे, प्ले बटन पर खली करना वाद यहां पदेखे, प्लेस दो bell icon आगया, इसमें आप color भी दे सकते हैं, color देने के लिए आप जानते हैं, पूड करते हैं, तो यहां पे हम लिखेंगे color ठीक है तो यहां पे आईए हम लिख देते हैं color और color में हमें क्या चाहिए दोस्त रेड चाहिए तो यहां पे आ गए और हम यहां पे लिखेंगे रेड ठीक है लाइप प्रिव्यू देखते हैं यह देखें जो हमारा प्रेस्ट बेल आइकॉन था वो रेड में आ रहा है यानि कि यह टोटली देखें तो दोस्त यह एप हमारा काम कर रहा है और आप इसमें ड कमेंट बॉक्स में बता दिएगा सारी चीज़े हम आपको बिल्कुल मतलब कि प्रैक्टिकली आपको कंप्यूटर पर दिखा करके सीखा देंगे ठीक है तो आई होप को वीडियो पसंद आऊगो दोस्त तो बस यह है आपको जनकारी और अपने दोस्तों को बाद जिरूर स कर दिएगा जो बच्चे मुबाइल में सीखना चाते हैं ठीक है तो थैंक्स पर आउचिंग इस वीडियो बाई